एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. Bahujan परिवार में हलचल है। ये हलचल क्यों है? बसपा का युवा लीडर Aakash Anand जी का सगाई 26 मार्च 2023 में होने वाला है। विशेष खबर सूत्र से यह खबर मिल रहा है। ट्विटर हैंडल से यह पता चलता है, Aakash Anand जी का शादी बसपा का कद्दावर नेता अशोक सिद्धार्थ जी का बेटी का साथ होगा। अशोक सिद्धार्थ जी का बेटी प्रज्ञा है, वो पेशा में एक डॉक्टर है। ये भी खबर से पता चल रहा है, सूत्रों से पता चल रहा है, 26 मार्च रात 10 बजे ये शादी होने वाला है। ये शादी में बहुत सारे लोगों को, वीआईपी लोगों को बुलाया गया है और ये शादी बौद्ध परंपरा से होगा, बौद्ध रीति रिवाज से होगा और ये गुरुगांव में होने के लिए स्थिर किया गया है। इस शादी में सारनाथ, कुशीनगर, लखनऊ से बौद्ध मंक को न्योता दिया गया है। यानी सारनाथ का बौद्ध भिक्षु, कुशीनगर का बौद्ध भिक्षु और लखनऊ का बौद्ध भिक्षु Aakash Anand जी का शादी में उपस्थित होंगे और बौद्ध रीति रिवाज से ये शादी किया जाएगा। यानी बहन मायावती जी उनका भतीजा Aakash Anand जी को शादी के लिए तैयार कर चुकी है। इनसे ये प्रतीक होता है बौद्ध रीति रिवाज, बौद्ध परंपरा कैसे पालन किया जाता है, ये शादी के लिए देखने के लिए मिलता है और मिलेगा। साथियों, हिंदुस्तान न्यूज में ये खबर मिला है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने डीएम की पूर्व मंजूरी बिना से बिना शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब का भूमि को खरीद सकता है, ले सकता है। ये यूपी गवर्नमेंट का फैसला आया है। आप सभी को पता है टू बाई फिफ्टी सिक्स एक्ट के तहत शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब जमीन को डीएम लेवल का, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लेवल या एसडी एसडीएम लेवल का ऑफिसर का विदाउट परमिशन से वो ज़मीन कोई खरीद नहीं सकता और बेच नहीं सकता। लेकिन यूपी में ऐसा नहीं है। यूपी में ऐसा एक कानून बन गया है, आज से डीएम का विदाउट परमिशन से शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब ज़मीन को कोई भी खरीद सकता है, कोई भी ले सकता है, कोई झंझट नहीं रहा। यानी कानून को कैसे मिसयूज करके आने वाला दिन उत्तर प्रदेश में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब का ज़मीन को हड़पने की ये कोशिश चल रहा है। जब जब मनुवादी सरकार शासन में बैठता है, बहुजनों का ज़मीन का ऊपर उनका कब्जा करने के लिए जो प्रयास है, ये झलक रहा है। बसपा सुप्रीमो बहन मायावती जी ये आदेश दी है कि महिलाओं को बसपा में ज़्यादा से ज़्यादा शामिल करवाना चाहिए। बाबा साहेब अंबेडकर कहा करते थे, कोई भी समाज का प्रोग्रेस हम कैसे आकलन करेंगे? जो समाज का वुमेन ज़्यादा प्रोग्रेसिव है, पढ़ी लिखी है, वो समाज में आकर पुरुष समाज का साथ कंधा से कंधा मिलाकर काम करने लगी है, तब हम कहेंगे वो समाज प्रोग्रेसिव है। इस आदर्श में चलते हुए बहन मायावती जी ने बहुजन समाज पार्टी में महिलाओं का योगदान के लिए, महिलाओं को जुड़ने के लिए आदेश दे दी है। बसपा को लेकर भारत और विदेश में चर्चा बढ़ गया है। चर्चा ये बढ़ गया है, बसपा ही एकमात्र पॉलिटिकल पार्टी है जो भारत का संविधान को बचाने की दमखम भरता है। इसीलिए ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, डेनमार्क, स्विट्जरलैंड तमाम कंट्री में बसपा के बारे में ज़ोर शोर से चर्चा चल रहा है। भारतवर्ष में सोशल मीडिया में चारों तरफ़ फैल रहा है, बसपा ही एक पॉलिटिकल पार्टी है जो संविधान को सुरक्षा रखने की दमखम भरता है और बसपा ही S C S T OBC का हितैषी है। बहन मायावती जी का शासन का पीरियड में ये देखने के लिए मिलता है। उनका कैबिनेट में 11-11 ओबीसी मिनिस्टर देखने के लिए मिला। जब बसपा भारतवर्ष में नहीं था, उनसे पहले ओबीसी का स्थिति बहुत खराब था। जब से बसपा नेशनल पार्टी बना है, उसी दिन से S C S T OBC का लोग अपना दमखम पर लोकसभा और विधानसभा में जा रहे हैं। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. अभी तक आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अपना व्यू जरूर लिखिए।